हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे और घर पर खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। आइए आज आपका नया अध्याय त्रिकोणमिति का परिचय पढ़ना आरंभ करते हैं। इस पाठ के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे त्रिकोणमितीय अनुपात की, कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात की, पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों की एवं त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं की। आइए हम अपने आसपास के परिवेश से कुछ ऐसे उदाहरण लें जहां समकोण त्रिभुजों के बनने की कल्पना की जा सकती है। उदाहरण के लिए मान लीजिए एक स्कूल के छात्र कुतुब मीनार देखने गए हैं। अब यदि कोई छात्र मीनार के शिखर को देख रहा हो तो एक समकोण त्रिभुज बनने की कल्पना की जा सकती है। क्या वास्तव में मापे बिना ही छात्र मीनार की ऊंचाई ज्ञात कर सकता है? दूसरा उदाहरण देखिए। मान लीजिए एक लड़की नदी के किनारे स्थित अपने मकान की बालकनी पर बैठी हुई है और वह इस नदी के दूसरे किनारे पर स्थित पास ही के मंदिर की एक निचली सीढ़ी पर रखे गमले को देख रही है। इस स्थिति में एक समकोण त्रिभुज बनने की कल्पना की जा सकती है। यदि आपको वह ऊंचाई ज्ञात हो जिस पर लड़की बैठी हुई है, तो क्या आप नदी की चौड़ाई ज्ञात कर सकते हैं? दूरियां और ऊंचाइयां कुछ गणितीय तकनीकों को जो त्रिकोणमिति नामक गणित की एक शाखा के अंतर्गत आते हैं लागू करके ज्ञात किया जा सकता है। अंग्रेजी शब्द ट्रिग्नोमेट्री की उत्पत्ति ग्रीक शब्दों ट्राई जिसका अर्थ है तीन, गॉन जिसका अर्थ है भुजा और मेट्रॉन जिसका अर्थ है माप से हुई है। वस्तुतः त्रिकोणमिति में एक त्रिभुज की भुजाओं और कोणों के बीच के संबंधों का अध्ययन किया जाता है। प्राचीन काल में त्रिकोणमिति पर किए गए कार्य का उल्लेख मिस्र और बेबीलोन में मिलता है। प्राचीन काल के खगोलविद त्रिकोणमिति का प्रयोग पृथ्वी से तारों और ग्रहों की दूरियां मापने में करते थे। आज भी इंजीनियरिंग और भौतिक विज्ञान में प्रयुक्त अधिकांश प्रौद्योगिकीय उन्नत विधियां त्रिकोणमिति संकल्पनाओं पर आधारित हैं।
इस अध्याय में हम एक समकोण त्रिभुज की भुजाओं के कुछ अनुपातों का उनके न्यून कोणों के सापेक्ष अध्ययन करेंगे, जिन्हें कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात कहते हैं। यहाँ हम अपनी चर्चा केवल न्यून कोणों तक ही सीमित रखेंगे। यद्यपि इन अनुपातों का विस्तार दूसरे कोणों के लिए भी किया जा सकता है। यहाँ हम शून्य डिग्री और 90 डिग्री के माप वाले कोणों के त्रियोग त्रिकोणमितीय अनुपातों को भी परिभाषित करेंगे। हम कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित करेंगे और इन अनुपातों से संबंधित कुछ सर्वसमिकाएं, जिन्हें त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं कहा जाता है, स्थापित करेंगे। आइए अब हम चर्चा करते हैं त्रिकोणमितीय अनुपातों की। आइए हम एक समकोण त्रिभुज ABC लें। यहाँ कोण CAB या संक्षेप में कोण A एक न्यून कोण है। मान लेते हैं ये त्रिभुज, ये B है और ये A और ये C। यहाँ कोण CAB या संक्षेप में कोण A एक न्यून कोण है। कोण A के सापेक्ष भुजा BC की स्थिति पर ध्यान दीजिए। यह भुजा कोण A के सामने है। इस भुजा को हम कोण A की सम्मुख भुजा कहते हैं। भुजा AC समकोण त्रिभुज का कर्ण है, इसको हम कर्ण कहते हैं। और भुजा AB कोण A का एक भाग है, अतः इसे हम कोण की संलग्न भुजा कहते हैं। यहाँ हम समकोण त्रिभुज की भुजाओं से संबंधित कुछ अनुपातों को, जिन्हें हम त्रिकोणमितीय अनुपात कहते हैं, परिभाषित करेंगे। आइए देखते हैं। एक त्रिभुज ABC जिसका कोण B समकोण है। मान लीजिए ये कोण B, A और ये C। त्रिकोणमितीय अनुपात इस प्रकार परिभाषित किए जाते हैं। कोण A का साइन यानी साइन A बराबर होता है कोण A की सम्मुख भुजा बटा कर्ण।
बराबर है बी सी बटा ए सी। कोण ए का कोसाइन माने कॉस ए बराबर होता है कोण ए की आसन्न भुजा बटा कर्ण बराबर ए बी बटा ए सी। कोण ए का टेंजेंट माने tan ए जो बराबर होता है कोण ए की सम्मुख भुजा बटा कोण ए की आसन्न भुजा बराबर होता है बी सी बटा ए बी। कोण ए का कोसीकेंट माने कोसेक ए जो बराबर होता है एक बटा साइन ए बराबर ए सी बटा बी सी। कोण ए का सीकेंट जो बराबर होता है सेक ए माने एक बटा कॉस ए बराबर है ए सी बटा ए बी। इसी प्रकार कोण ए का कोटेंजेंट बराबर है कॉट ए जिसको हम एक बटा टेन ए लिखते हैं बराबर ए बी बटा बी सी। टेन ए बराबर होता है sine A upon cos A और कॉट ए बराबर होता है कॉस ए बटा साइन ए। ऊपर परिभाषित किए गए अनुपातों को संक्षेप में sine A, cos A, tan A, cosec A, sec A और कॉट ए लिखा जाता है। ध्यान दीजिए कि अनुपात कोसेक ए, सेक ए और कॉट ए अनुपातों साइन ए, कॉस ए और टेन ए के क्रमशः व्युत्क्रम होते हैं। अतः एक समकोण त्रिभुज के एक न्यून कोण को त्रिकोणमितीय अनुपात त्रिभुज के कोण और उनकी भुजाओं की लंबाई के बीच के संबंध को व्यक्त करते हैं। ठीक है बच्चों, आइए टिप्पणी पर गौर करते हैं। ध्यान दीजिए कि प्रतीक साइन ए का प्रयोग कोण ए के साइन के संक्षिप्त रूप में किया गया है। यहाँ साइन ए साइन और ए का गुणनफल नहीं है। ए से अलग रहकर साइन का कोई अर्थ ही नहीं होता। इसी प्रकार कॉस ए कॉस और ए का गुणनफल नहीं है। यदि कोण समान बना रहता हो तो एक कोण के त्रिकोणमितीय अनुपातों के मानों में त्रिभुज की भुजाओं की लंबाइयों के साथ कोई परिवर्तन नहीं होता। अगली टिप्पणी पर गौर करिए, क्योंकि समकोण त्रिभुज का कर्ण त्रिभुज की सबसे लंबी भुजा होता है, इसलिए साइन ए या कॉस ए का मान सदा ही एक से कम होता है या विशेष स्थिति में एक के बराबर होता है। आइए अब हम कुछ उदाहरण लें।
पहला उदाहरण, यदि tan A बराबर है चार बटा तीन तो कोण ए के अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात कीजिए। आइए इसका हल समझ लेते हैं। सबसे पहले हम एक समकोण ABC खींचें इस प्रकार। अब हम जानते हैं कि tan A बराबर होता है चार बटा तीन इस प्रकार। अब यदि BC हम चार के लेंगे क्योंकि ये अनुपात है, चार बटा तीन एक अनुपात है, इसलिए हम मानेंगे BC बराबर चार के, तब AB बराबर होगा तीन के, जहाँ के धन संख्या है। अब पाइथागोरस प्रमेय लागू करने पर हमें यह प्राप्त होता है AC का वर्ग बराबर AB का वर्ग प्लस BC का वर्ग, जिसको हम लिख पाते हैं चार के का वर्ग जमा तीन के का वर्ग। इसको हल करके हमें प्राप्त होगा सोलह के वर्ग प्लस नौ के वर्ग, जिसको हम जोड़कर पाएंगे पच्चीस के वर्ग। इस प्रकार अगर हम AC निकालेंगे तो हमें प्राप्त होगा पाँच के। अब हम इनकी परिभाषाओं की सहायता से सभी त्रिकोणमितीय अनुपात लिख सकते हैं। आइए कैसे लिखेंगे देखिए। साइन ए बराबर है बी सी बटा ए सी, यानी चार के बटा पाँच के। यहाँ के कैंसिल हो जाएगा और हमें मिलेगा चार बटा पाँच। कॉस ए बराबर होगा ए बी बटा ए सी, जो बराबर है तीन के बटा पाँच के, और के को हम कैंसिल कर देंगे और हमें मिलेगा तीन बटा पाँच। अतः कॉट ए बराबर होता है एक बटा टेन ए बराबर तीन बटा चार, और कोसेक ए को हम लिख पाते हैं एक बटा साइन ए, जो बराबर होगा पाँच बटा चार, और सेक ए बराबर होगा एक बटा कॉस ए, जो बराबर होगा पाँच बटा तीन। आइए अब दूसरा उदाहरण देखते हैं। एक समकोण त्रिभुज ABC में जिसका कोण B समकोण है, यदि tan A एक के बराबर है तो सत्यापित कीजिए कि दो गुना साइन ए गुना कॉस ए बराबर होता है एक के। ये हम त्रिभुज बना लेते हैं। B समकोण है और हमें दिया है tan A बराबर है एक। अब देखिए tan A बराबर होता है BC बटा AB, ठीक है, BC बटा AB जो एक के बराबर है। इसका मतलब क्या हुआ, BC बटा ए बी बराबर है एक, मतलब बी सी और ए बी दोनों बराबर हैं। मान लीजिए ए बी और बी सी दोनों के के बराबर हैं, जहाँ के एक धन संख्या है। अब ए सी बराबर होगा वर्गमूल ए बी का वर्ग जमा बी सी का वर्ग, जो बराबर होगा वर्गमूल के का वर्ग जमा के का वर्ग। ये हो गया दो के का वर्ग या के वर्गमूल दो के बराबर। अतः साइन ए बराबर होगा बी सी बटा ए सी, यानी एक बटा वर्गमूल दो, और कॉस ए बराबर होगा एक बटा वर्गमूल दो। इसलिए दो साइन ए कॉस ए बराबर हुआ दो गुना एक बटा वर्गमूल दो गुना एक बटा वर्गमूल दो, ये कैंसिल हो जाएगा और हमें प्राप्त होगा एक, जो कि अपेक्षित मान है। हमें ये बताना था, ठीक है। आइए अगला उदाहरण देखते हैं। ओ पी क्यू में जिसका कोण P समकोण है, P समकोण है, ये O ले लेते हैं और ये Q ले लेते हैं। हमें OP दिया हुआ है सात सेंटीमीटर और हमें ये दिया है OQ minus P Q बराबर है एक सेंटीमीटर। हमें साइन Q और कॉस क्यू का मान ज्ञात करना है। OPQ से हमें यह प्राप्त है कि OQ का वर्ग बराबर होगा OP का वर्ग जमा PQ का वर्ग पाइथागोरस प्रमेय द्वारा, अर्थात एक प्लस पी क्यू का वर्ग बराबर होगा OP का वर्ग जमा PQ का वर्ग। इसको हम और सरल करके लिख लेते हैं। एक प्लस पी क्यू का वर्ग प्लस दो गुना पी क्यू जो बराबर होगा OP का वर्ग जमा पी क्यू के वर्ग के बराबर। अब आप देखिए पी क्यू का वर्ग हम दोनों तरफ कैंसिल कर देते हैं, हमें प्राप्त होगा एक जमा दो पी क्यू बराबर है सात का वर्ग। देखिए ये हमें दे रखा था, OP कितना है सात सेंटीमीटर। इस प्रकार दो पी क्यू कितना हो गया, ये एक उधर चला गया तो हमें मिला अड़तालीस। दो पी क्यू बराबर हुआ अड़तालीस, इसका मतलब पी क्यू बराबर हुआ चौबीस सेंटीमीटर और ओ क्यू बराबर है एक जमा पी क्यू पच्चीस सेंटीमीटर के बराबर। अतः साइन क्यू हुआ बराबर सात बटा पच्चीस और कॉस क्यू बराबर हुआ चौबीस बटा पच्चीस। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं।
आपकी प्रश्नावली आठ दशमलव एक का पहला प्रश्न, एबीसी में जिसका कोण बी समकोण है, ये आपका समकोण है और ए बी हमें दे रखा है 24 सेंटीमीटर और बी सी दिया हुआ है 7 सेंटीमीटर। निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। हमें साइन ए और कॉस ए का मान निकालना है। सबसे पहले देखिए बच्चों, हमें ए बी और बी सी दिया है, हमें पता करना है कि ए सी कितना होगा। ये हम पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लेते हैं। पाइथागोरस प्रमेय द्वारा हम लिख पाएंगे ए सी का वर्ग बराबर ए बी का वर्ग जमा बी सी का वर्ग। ये है हमारा 24 का वर्ग जमा 7 का वर्ग। ये हो गया, यहाँ लिख लेते हैं पाँच सौ छिहत्तर जमा उनचास जो होगा छः सौ पच्चीस। इस प्रकार ए सी का वर्ग हुआ 625। हम ए सी निकालेंगे तो इसका वर्गमूल करना पड़ेगा जो होता है 25 सेंटीमीटर के बराबर। तो ये आ गया हमारे पास 25 सेंटीमीटर। अब हमें बच्चों पता लगाना है साइन ए। साइन ए कितना होगा? ये होगा सी बी बटा कर्ण कितना है ए सी। तो इस प्रकार हम लिख पाएंगे सात बटा पच्चीस। ठीक है, अब हमें निकालना है कॉस ए। कॉस ए बराबर होगा ए बी बटा ए सी, माने चौबीस बटा पच्चीस। इस प्रकार हमने साइन ए और कॉस ए का मान निकाला। आइए अब अगला प्रश्न करते हैं। आकृति में कोण Q समकोण है, PQ बराबर है 12 सेंटीमीटर, PR बराबर है 13 सेंटीमीटर। हमें tan P minus cot R का मान ज्ञात करना है। ठीक है, आइए यहाँ पर आकृति बना लेते हैं।
कोण Q समकोण है P Q R. P R है तेरह सेंटीमीटर और पी क्यू है बारह सेंटीमीटर। ठीक है, अब हम पाइथागोरस प्रमेय द्वारा आर क्यू का मान निकाल लेते हैं। पहले त्रिभुज पी क्यू आर में पाइथागोरस प्रमेय द्वारा हम लिख सकते हैं आर पी का वर्ग बराबर है आर क्यू का वर्ग जमा पी क्यू का वर्ग। यहाँ है तेरह का वर्ग बराबर आर क्यू का वर्ग जमा बारह वर्ग। अब हम इसको हल करने के लिए बारह वर्ग इस तरफ ले आते हैं और अब हम इसमें सूत्र लगा देते हैं। तेरह प्लस बारह जो बराबर होगा आर क्यू का वर्ग, एक गुना पच्चीस, और इस प्रकार हमें आर क्यू का वर्ग मिलेगा पच्चीस और आर क्यू हम निकालेंगे वर्गमूल लेकर के, पच्चीस का वर्गमूल होगा पाँच। इस प्रकार हमें ये पाँच सेंटीमीटर मिल गया। अब हमें निकालना है tan P minus cot R. Tan P minus cot R, इसका मान निकालना है। tan P होता है आर क्यू बटा पी क्यू और कॉट आर ये भी हो जाएगा आर क्यू बटा पी क्यू। अब इसका मान रख देते हैं, पाँच बटा बारह माइनस ये भी होगा पाँच बटा बारह और ये कैंसिल होकर के हमें मान मिलेगा शून्य। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। यदि साइन ए बराबर है तीन बटा चार तो कॉस ए और tan ए का मान परिकलित कीजिए। हमें दिया है साइन ए बराबर है तीन बटा चार, ये एक अनुपात है। हम इसको मान लेते हैं साइन ए बराबर तीन के बटा चार के, जहाँ के एक वास्तविक संख्या है। त्रिभुज एबीसी में पाइथागोरस प्रमेय से हम लिख सकते हैं ए बी का वर्ग बराबर ए सी का वर्ग माइनस बी सी का वर्ग, अर्थात चार के का वर्ग माइनस तीन के का वर्ग।
जो हल करने पर हमें मिलेगा सोलह के वर्ग माइनस नौ के वर्ग बराबर सात के वर्ग। इस प्रकार ए बी का मान हुआ वर्गमूल सात के वर्ग बराबर वर्गमूल सात गुना के। इसलिए कॉस ए बराबर है ए बी बटा ए सी और हम लिख पाएंगे वर्गमूल सात के बटा चार के, और इसमें देखिए हमें के हम काट देंगे और हमें मिलेगा वर्गमूल सात बटा चार। और tan ए बराबर है बी सी बटा ए बी, जिसको हम लिख पाएंगे तीन के बटा वर्गमूल सात गुना के। अब के यहाँ पे काट देंगे और हमें इसका मान मिलेगा तीन बटा वर्गमूल सात। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न चार, यदि पंद्रह कॉट ए बराबर है आठ तो साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। दिया है पंद्रह कॉट ए बराबर आठ, इसका मतलब कॉट ए कितना हो गया आठ बटा पंद्रह। ठीक है, माना कॉट ए बराबर है आठ के बटा पंद्रह के, अनुपात है, हम ऐसे लिख सकते हैं, जहां के एक वास्तविक संख्या है। त्रिभुज एबीसी में पाइथागोरस प्रमेय द्वारा AC का वर्ग बराबर होगा AB का वर्ग जमा BC का वर्ग, और हम लिख पाएंगे आठ के का वर्ग जमा पंद्रह के का वर्ग, जो बराबर होगा चौंसठ के का वर्ग जमा दो सौ पच्चीस के का वर्ग, जो बराबर होगा दो सौ उनासी के का वर्ग। इस प्रकार ए बी बराबर होगा वर्गमूल दो सौ उनासी के का वर्ग यानी सत्रह के। इसलिए साइन ए को हम लिख पाएंगे बी सी बटा ए सी माने पंद्रह के बटा सत्रह के। यहाँ पे के को हम काट देंगे और हमें इसका मान मिलेगा साइन ए का पंद्रह बटा सत्रह। और सेक ए बराबर है ए सी बटा ए बी, जिसको हम लिख पाएंगे सत्रह के बटा आठ के, और के काटने के बाद हमें मिलेगा सत्रह बटे आठ। ये हुआ आपका सेक ए का मान। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। यदि सेक थीटा बराबर है तेरह बटा बारह तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित कीजिए। आइए इसका हल समझ लेते हैं। दिया है सेक थीटा बराबर तेरह बटा बारह, माना सेक थीटा बराबर है तेरह के बटा बारह के, जहां के एक वास्तविक संख्या है। त्रिभुज एबीसी में पाइथागोरस प्रमेय द्वारा BC का वर्ग बराबर होगा AC का वर्ग माइनस AB का वर्ग, जिसको हम लिख सकते हैं तेरह के का वर्ग माइनस बारह के का वर्ग, और ये आपको मिलेगा एक सौ उनहत्तर के का वर्ग माइनस एक सौ चवालीस के का वर्ग, जो बराबर होगा 25 के का वर्ग। इस प्रकार ए बी बराबर होगा वर्गमूल 25 के का वर्ग बराबर 5 के। इसलिए साइन थीटा बराबर होगा बी सी बटा ए सी बराबर होगा 12 के बटा 13 के। अब हम गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। पहला प्रश्न है, यदि कॉस ए बराबर चार बटा पाँच है तो tan ए का मान है। ए विकल्प है तीन बटा पाँच, बी तीन बटा चार, सी चार बटा तीन और डी पाँच बटा तीन। दूसरा प्रश्न, यदि साइन ए बराबर है एक बटा दो तो कॉट ए का मान है। पहला ऑप्शन ए है वर्गमूल तीन, दूसरा ऑप्शन एक बटा वर्गमूल तीन, तीसरा सी वर्गमूल तीन बटा दो और अगला ऑप्शन डी है एक। अगला प्रश्न, यदि चार गुना tan थीटा बराबर है तीन तो चार गुना sine theta minus cos theta बटा चार sine theta plus cos theta बराबर है। पहला ऑप्शन है दो बटा तीन, दूसरा ऑप्शन है एक बटा तीन, तीसरा एक बटा दो और चौथा ऑप्शन है तीन बटा चार। अगला प्रश्न, यदि कोण बी और कोण क्यू ऐसे न्यून कोण हों जिससे कि साइन बी बराबर हो साइन क्यू, तो सिद्ध कीजिए कि कोण बी बराबर होगा कोण क्यू। अगला प्रश्न, त्रिभुज ACB लीजिए जिसका कोण सी समकोण है, जिसमें AB बराबर है उनतीस इकाई, BC बराबर है इक्कीस इकाई और कोण ABC बराबर है थीटा, तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। पहला कॉस वर्ग थीटा प्लस साइन वर्ग थीटा, दूसरा है कॉस वर्ग थीटा माइनस साइन वर्ग थीटा। आइए अब सारांश देख लेते हैं। आज आपने निम्नलिखित तथ्यों का अध्ययन किया है। एक त्रिभुज ABC जिसका कोण B समकोण है, कोण A के त्रिकोणमितीय अनुपात इस प्रकार परिभाषित किए जाते हैं। कोण A का साइन माने साइन ए लिखेंगे हम कोण ए के सम्मुख भुजा बटा कर्ण, मतलब BC बटा AC।
कोण ए का कोसाइन माने कॉस ए, जिसको लिखा जाता है कोण ए की आसन्न भुजा बटा कर्ण, जो बराबर होगा ए बी बटा ए सी के। कोण ए का टेंजेंट माने टैन ए, जिसको हम लिखते हैं कोण ए की सम्मुख भुजा बटा कोण ए की आसन्न भुजा, जो बराबर है बी सी बटा ए बी। कोण ए का कोसिकेंट मतलब कोसेक ए लिखा जाता है एक बटा साइन ए मतलब ए सी बटा बी सी। इसी प्रकार कोण ए का सीकेंट मतलब सेक ए, जिसको हम लिख सकते हैं एक बटा कॉस ए बराबर ए सी बटा ए बी। कोण ए का कोटेंजेंट मतलब कॉट ए बराबर एक बटा टेन ए, जिसको हम लिख सकते हैं ए बी बटा बी सी। टेन ए को लिख पाएंगे साइन ए बटा कॉस ए और कॉट ए को हम लिखते हैं कॉस ए बटा साइन ए। यदि कोण वही रहे तो एक कोण के त्रिकोणमितीय अनुपात त्रिभुज की भुजाओं की लंबाइयों के साथ बदलते नहीं हैं। यदि किसी कोण का एक त्रिकोणमितीय अनुपात दिया हो तो उसके अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात निर्धारित किए जा सकते हैं। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ रोचक लगा होगा और समझ में भी आया होगा। अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।